बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की वीडियो क्लास 11th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि बच्चों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 11th का आपका जो economics का सब्जेक्ट है, हिंदी में कहें तो अर्थशास्त्र का, ठीक है। इसके लिए मॉर्निंग शिफ्ट के बच्चों का आपका कल यानी कि 15 फरवरी को और इवनिंग शिफ्ट के बच्चों का परसों यानी कि 16 फरवरी को आपका जो economics का एनुअल का एग्जाम होने वाला है, यानी कि आपका जो final का एग्जाम होने वाला है बच्चों, इसी की प्रिपरेशन को और भी अच्छा बनाने के लिए हम लेके आए हैं इस वीडियो में एक और most important sample question paper को, जिसके सारे के सारे क्वेश्चन को बहुत अच्छे से बच्चों इस वीडियो में हम सॉल्व करके समझेंगे। वैसे तो मैंने ऑलरेडी आपके लिए दो sample question paper with solution बहुत अच्छे से आपको समझा दिए थे, आपका फीडबैक भी बहुत अच्छा आया था कि सर जी अच्छे समझ में आ गया। लेकिन बहुत सारे बच्चे कमेंट्स कर रहे थे, इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर रहे थे कि सर जी पेपर से पहले ना कम से कम एक सैंपल क्वेश्चन पेपर और समझा दो सॉल्व करके, ठीक है। तो स्पेशली आपकी ही डिमांड के अकॉर्डिंग हम लेके आए हैं sample paper नंबर 3 को। और आपके लिए जो टेस्ट पेपर है, दूसरा वाला टेस्ट पेपर और तीसरा वाला हिंदी और इंग्लिश मीडियम में, उसकी वीडियोस भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएंगी, ठीक है, एक दो घंटे में ही। तो आप उन sample paper की प्रैक्टिस खुद से करना और ये मैं आपको सॉल्व करके समझा दूंगा। ओके बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं। बट उससे पहले आप सभी को आपके economics के 15 और 16 तारीख के final के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट। अच्छे से पेपर करके आना, ठीक है। आपके टेस्ट पेपर्स की वीडियोस होंगी वो भी आ जाएंगी और एमसीक्यू वाली वीडियो जो है वो भी आ जाएगी आपकी, ठीक है। तो टेंशन मत लो, काफ़ी तैयारी अच्छी हो जाएगी। तो शुरुआत करते हैं। देखिए आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ आपको मैं बता दूं कि जिन बच्चों को पेपर का पैटर्न पता है वो बच्चे इस वीडियो को 2 मिनट का स्किप कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम पैटर्न को समझेंगे, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कुछ नए बच्चे ऐड हुए हों इस वीडियो के माध्यम से, तो उनकी जानकारी के लिए, ठीक है। देखिए पेपर जो है ये इसके पैटर्न को समझने के लिए आप इसके सामान्य निर्देश, इंग्लिश में कहें तो जनरल इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इसे पढ़िए, ठीक है। पेपर में आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी जो दो किताबें हैं उसी हिसाब से आपके दो खंड हैं। एक तो है आपका खंड आ, जो कि आपका अर्थशास्त्र में सांख्यिकी, और ये आपका 40 नंबर का है, आपकी जो पहली वाली किताब है ना स्टैटिस्टिक्स फॉर economics वाली, ओके। फिर सेकंड है आपका खंड बा, जो कि रहेगा प्रारंभिक व्यष्टि अर्थशास्त्र, और ये रहेगा आपका 40 नंबर का, जो आपकी सेकंड वाली बुक है ना, ट्वेल्थ वाली जो इलेवंथ में आई है, इंट्रोडक्टरी माइक्रो economics वाली, ओके। अब क्वेश्चंस कैसे होंगे, तो दोनों ही सेक्शन मिला के आपके 20 जो है वो बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे एक एक अंक के, यानी कि आपकी पहली वाली किताब से यानी कि सेक्शन ए में 10 एमसीक्यू होंगे और सेक्शन नंबर बी में 10 एमसीक्यूज होंगे, ठीक है। फिर 3 अंकों के आपके 4 लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, यानी कि 3 नंबर के 2 क्वेश्चन आपके सेक्शन ए में हो जाएंगे और 3 नंबर के 2 क्वेश्चन सेक्शन बी में हो जाएंगे। फिर आपके 4 अंकों के 6 लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, तो 4 नंबर के आपके 3 क्वेश्चन सेक्शन ए में और 4 नंबर के 3 क्वेश्चन सेक्शन बी में।
फिर छः अंकों के चार दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, तो छः नंबर के आपके दो सेक्शन ए में हो गए और छः नंबर के दो आपके सेक्शन बी में हो गए, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो, आपका ये जो सेक्शन ए वाला पार्ट है, ठीक है, सेक्शन ए वाला, इसे हम समझेंगे इस वीडियो में, जो कि इस पेपर का part 1 है, ओके। और जो बाकी रह जाएगा इसे मैं पार्ट 2 में समझाऊंगा। पार्ट 2 की वीडियो का लिंक ध्यान से देखो, पार्ट 2 की वीडियो का लिंक, आपके दो सैंपल क्वेश्चन पेपर का लिंक, आपके जो टेस्ट पेपर्स हैं, इन सभी वीडियो का लिंक आपको एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। और उस प्लेलिस्ट को यहाँ पे मैं आई बटन में आपको दे दूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप जाके जरूर से देख लेना बच्चों, ठीक है। इससे आपकी तैयारी जो है उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। फिर जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो अपने पेपर के पैटर्न को यहाँ से देख लीजिए। बीस एम सी क्यू हैं, दस दस डिवाइड हो जाएंगे आपके। चार शॉर्ट क्वेश्चन हैं थ्री मार्क्स के, दो दो डिवाइड हो जाएंगे। फिर छः आपके शॉर्ट क्वेश्चन हैं फोर मार्क्स के, तो ये भी थ्री थ्री डिवाइड हो जाएंगे। फोर लॉन्ग क्वेश्चन हैं सिक्स मार्क्स के, ये आपके टू टू डिवाइड हो जाएंगे, ओके। चलिए, क्या आप तैयार हैं आज के sample paper की शुरुआत करने के लिए? तो आ जाइए आगे बढ़ते हैं। देखिए, इस पेपर का जिस सेक्शन को हमें आज डिस्कस करना है वो है हमारा सेक्शन नंबर ए फोर्टी मार्क्स का, अर्थशास्त्र में सांख्यिकी बोले तो स्टैटिस्टिक्स फॉर economics, ओके। आइए ध्यान से समझते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला जो है, इसको शुरुआत करने से पहले ध्यान से देखो, पेपर में जो है वो आपके पहले तो दस एम सी क्यूज आएंगे, ठीक है, लेकिन मैंने क्या किया है, पैटर्न को थोड़ा बदल दिया है। इसमें मैंने बारह एम सी क्यू ले लिए हैं, यानी कि दो चॉइस भी ले लिए हैं ताकि आपको दो एम सी क्यू एक्स्ट्रा समझा सकूं, ठीक है। अब आप सभी बच्चे इन एम सी क्यू क्वेश्चन का जो आंसर है, मेरे द्वारा आंसर बताए जाने से पहले अपने मन ही मन अपने दिमाग में ये गैस करना कि सर ये क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और मेरे हिसाब से इसका जो है ना ये आंसर हो सकता है। फिर मैं जो बताऊंगा उससे मैच करना और फिर देखना कि आपने कितनी तैयारी कर रखी है, ओके। इससे पता है क्या होगा, अगर आप गलत भी बताओगे ना तो आपको याद रह जाएगा, अच्छा सर ने इसका ये सही बताया था, मैंने गलत बताया था, तो ऐसा ना छवि बन जाती है, याद रह जाता है, ओके। चलिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है, कथन है। तो कथन एक हमारा क्या कहता है कि वस्तुओं या फिर इकाइयों का वर्गीकरण हमारे मूल्यवान समय और प्रयास को बचाता है। बिल्कुल ठीक है, जब हम वस्तुओं का या फिर इकाइयों को डिवाइड कर देते हैं तो ये हमारे समय को और हमारी जो मेहनत है उसको कम कर देता है, बिल्कुल ठीक है। कथन दो क्या कहता है कि वर्गीकरण जो है वो कुछ मानदंडों के आधार पर कुछ समूहों या फिर वर्गों में इकाइयों को व्यवस्थित या समूहित करना होता है। तो यानी कि वर्गीकरण जो है वो क्या है, बेसिकली कुछ मानदंडों के आधार पर समूहों या फिर वर्गों की जो इकाइयां होती हैं इनको व्यवस्थित करना होता है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, कथन एक भी सही है और दूसरा भी सही है, तो ऑप्शन ए वाला दोनों कथन एक और दो ये दोनों सत्य हैं, ठीक है। अब इसी प्रकार से आपका इंग्लिश में आ जाता है। स्टेटमेंट वन क्या कहती है कि क्लासिफिकेशन ऑफ आइटम्स और units saves our valuable time and efforts, right है। स्टेटमेंट सेकंड कहती है कि क्लासिफिकेशन इज अरेंजिंग और ग्रुपिंग यूनिट्स इनटू ग्रुप्स और classes, classes on the basis of certain criteria. तो यहाँ पे आपका बोथ राइट है, ओके, यानी कि ए वाला।
चलिए सेकंड क्वेश्चन ध्यान से समझिए, निम्नलिखित में से कौन सी गैर आर्थिक क्रिया नहीं है, यानी कि इनमें से ऐसी कौन सी क्रिया है जो कि गैर आर्थिक नहीं है। तो ध्यान से देखो, पिता के द्वारा बच्चे को दी गई देखभाल बिल्कुल है, एक माँ के द्वारा किए गए घर के काम बिल्कुल है, नेक काम के लिए रक्तदान बिल्कुल है, लेकिन अस्पताल में डॉक्टर के द्वारा दी गई सेवाएं ये आर्थिक क्रिया है, ठीक है, ये एक आर्थिक क्रिया है, बाकी नहीं है। तो which of the following is not a non economic activity, it is service provided by doctor in hospital. Question number third, ध्यान से देखो, तोरण के माध्यम से निम्न का मान ज्ञात किया जा सकता है। तो तोरण, तोरण के माध्यम से हम किसको मापते हैं, माध्य को मापते हैं, माध्यिका को या फिर बहुलक को, इन तीनों में से किसी एक को मापते हैं। तो किससे, किसको मापते हैं भाई तोरण के माध्यम से, वो होता है बच्चों माध्यिका। बी वाला ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है। उसके बाद अथवा क्या है, माध्यिका बेसिकली एक वह औसत है जो कि किसी भी श्रृंखला को कुछ बराबर भागों में डिवाइड कर देता है। तो सिंपल सी बात है, माध्यिका जो है किसी भी श्रृंखला को कितने पार्ट में डिवाइड करती है बच्चों, चार में, दो में, तीन में, पांच में। तो आपने पढ़ा ही है कितने में डिवाइड करती है, देखते हैं कितने बच्चों को पता है, सोचो क्या आंसर होगा इसका, कितने होंगे, दो हो जाएंगे। कितने में पार्ट में डिवाइड करती है, दो में डिवाइड करती है, ठीक है। इसी प्रकार से इंग्लिश में है, the value of following can be determined through alone it is median and median in average that divided, uh, divides the series into two equal parts. उसके बाद क्वेश्चन फोर्थ है, जो आर्थिक समस्या है इससे क्या तात्पर्य है। तो आर्थिक समस्या का अर्थ ये होता है कि असीमित आवश्यकता, यानी कि आवश्यकताएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाना, लेकिन संसाधन बहुत ही सीमित होना और संसाधनों का वैकल्पिक प्रयोग करना, ये सभी रीजन जो हैं वो आर्थिक समस्या के बनते हैं। तो ऑप्शन आपका डी एकदम करेक्ट है। Okay, way what are mean by economic problem, तो ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स हैं, ए डी राइट है। अब ध्यान से देखो, जो प्राथमिक आंकड़े होते हैं, ठीक है, इनको एकत्रित करने की विधि नहीं है। चलिए आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं बच्चों, सारे बच्चे मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसका आंसर कि जो प्राथमिक आंकड़े होते हैं, ठीक है, इनको प्राप्त करने का जो स्रोत है वो क्या होता है, ठीक है, इनको प्राप्त करने का जो स्रोत है वो क्या होता है, ठीक है, which is the source to collecting primary data, ठीक है, तो वो स्रोत क्या होता है वो आपको मुझे बताना है। वेल, अब यहाँ पे देखो, देखो जो बच्चा सबसे पहले कमेंट करेगा उस बच्चे के कमेंट को मैं पिन भी कर दूंगा, ठीक है, अगर राइट होगा तो, और उस बच्चे के कमेंट को मैं हार्ट भी दे दूंगा ताकि और भी बच्चों को पता चल जाए। ओके, तो कहाँ पे थे हम, हाँ, कौन से प्राथमिक आंकड़ों को एकत्रित करने की विधि नहीं है। तो बेसिकली प्राथमिक आंकड़े जो हैं वो प्रत्यक्ष व्यक्तिगत अनुसंधान के द्वारा भी प्राप्त किए जा सकते हैं, ठीक है, यानी कि डायरेक्ट पर्सनल रिसर्च के माध्यम से भी, अप्रोच के माध्यम से। फिर प्रश्नावलियों के द्वारा भी सूचना हम बेसिकली प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है, information collected through questionnaires and अप्रत्यक्ष जो मौखिक अनुसंधान है इसके माध्यम से भी हम प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन भारत की जनगणना से एकत्रित किए गए जो आंकड़े हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं सेकेंडरी डेटा के अंतर्गत। किसके अंदर? सेकेंडरी यानी कि द्वितीयक आंकड़ों के अंतर्गत, ठीक है, जो भारत की जनगणना से एकत्रित होंगे। ओके, तो आपका यहाँ पे जो है सी वाला इसकी विधि नहीं है। ओके, तो सी आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे एक सही कथन का चयन करना है। तो जब आप इन चारों को पढ़ोगे तो आप पाओगे कि इसमें एक कथन सही है और वो है ए वाला। कैसे? क्योंकि एक सतत श्रेणी के वर्गीकृत आंकड़ों में सांख्यिकी परिकलन वर्गों के मध्य बिंदुओं के आधार पर की जाती है, ठीक है, इसीलिए आपका ये वाला राइट है। इसी प्रकार से इंग्लिश में ऑप्शन ए करेक्ट है आपका। फिर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है कि सहसंबंध गुणांक क्या निर्धारित करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो बेसिकली हम सहसंबंध गुणांक जो है इसका उपयोग किसके लिए करते हैं, किस चीज़ को निर्धारित करने के लिए? तो हम इसको उपयोग करते हैं एक्स और वाई चर के बीच संबंध की मात्रा को निर्धारित करने के लिए हम सहसंबंध गुणांक का उपयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो अब यहाँ पे निम्न में से कौन सा सूचकांक का एक प्रकार नहीं है। तो सूचकांक कई प्रकार के होते हैं, जिसमें से यहाँ पे तीन प्रकार दिए गए, एक गलत है। तो सेनेक्स होता है, निफ्टी भी होता है और औद्योगिक उत्पादन सूचकांक ये भी होता है, लेकिन महंगाई दर नाम का कोई सूचकांक नहीं होता है, ये रॉन्ग हो जाएगा आपका। ओके, इसी प्रकार से इंग्लिश में देखेंगे, कोरिलेशन को coefficient is used to determine degree of relationship between X and Y variables. और उसके बाद में which of the following is not a type of index, inflation rate. अब देखो क्वेश्चन नंबर एट, द्वितीयक आंकड़ों में इनमें से कौन सा सम्मिलित हो सकता है। तो द्वितीयक आंकड़े देखो, वे आंकड़े हम जो सरकारी दस्तावेजों से प्राप्त करते हैं बिल्कुल ठीक है, व्यक्तिगत दस्तावेजों से बिल्कुल ठीक है, उपलब्ध अनुसंधान आंकड़े बिल्कुल ठीक है, यानी कि द्वितीयक आंकड़े जो है वो हम इन सभी से प्राप्त कर सकते हैं। तो ऑप्शन आपका डी वाला यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। Which of the following can be included in secondary data, it is option number D. Okay, question number nine, निम्नलिखित में से कौन सा माध्य का एक गुण नहीं है। ठीक है, तो इनमें से माध्य का एक गुण कौन सा नहीं है, तो माध्य जो है वो गणना करने में सरल है, बिल्कुल ठीक है। ये सभी जो चरम मूल्य हैं इन पर आधारित है, बिल्कुल ठीक है। और चरम मूल्यों से प्रभावित, ये गलत है क्योंकि ये जो है चरम मूल्यों से प्रभावित नहीं होता है। ओके, तो कौन सा हो जाएगा, सी वाला जो है ये माध्य का गुण नहीं है। Which of the following is not a property of the mean, that is affected by extreme values. अब टेन देखिए क्या कहता है, अभिकथन है और कारण है, तो अभिकथन ए हमारा क्या कहता है, कार्ल पियर्सन के सहसंबंध के गुणांक का उपयोग केवल तभी किया जाना चाहिए जब चरों के बीच एक रैखिक संबंध हो। अर्थात जब हम बात करते हैं कार्ल पियर्सन के सहसंबंध गुणांक के उपयोग की, तो इसे हमें केवल तभी उपयोग करना चाहिए जब जो चर हैं, दो या दो से अधिक जो चर हैं, वो एक रैखिक संबंध में हो। अगर रैखिक में नहीं है तो नहीं करना चाहिए। इसलिए कारण में कहा गया है कि जब एक्स चर और एक्स चर के बीच, यहाँ पे वाई आना चाहिए था, एक्स और वाई चर के बीच एक रैखिक संबंध होता है तो कार्ल पियर्सन के सहसंबंध गुणांक का गणना करना भ्रामक हो सकता है। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, हमारा ए भी सही है और आर भी सही है और आर ए की एकदम परफेक्ट व्याख्या करता है। ओके, तो इसी प्रकार से इंग्लिश में आ जाएगा, असर्शन ठीक है, रीजन भी ठीक है और ये इसकी सही एक्सप्लेनेशन भी देता है बच्चों। ओके, तो अब आप ध्यान से देखो, अभी आपने कितने एमसीक्यू कर लिए, टोटल आपने बारह एमसीक्यूज के हैं, है ना। तो अब आपको पता चल ही गया होगा कि आपने कितनी तैयारी कर रखी थी एमसीक्यूज की। अब चलते हैं आगे। अब है क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पे इलेवन, जो कि तीन नंबर का है। बट क्वेश्चन नंबर इलेवन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, पहले उसे सुन लीजिए। अनाउंसमेंट ये है कि आपके लिए आपका अभी जो सबसे पहला इको के बाद में आपका जो इंग्लिश का एग्जाम होगा, ठीक है, और आपका जो पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम होगा, इन दोनों ही सब्जेक्ट के अलग अलग से हमने टोटल जो है वो दस दस सैंपल क्वेश्चन पेपर रेडी किए हैं। ठीक है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर जी पीडीएफ पीडीएफ दे दीजिए, पीडीएफ दे दीजिए। तो इस बार हमने सोचा था कि हम आपको पीडीएफ देखकर ही रहेंगे। ठीक है, तो हमने आपके लिए पॉलिटिकल साइंस के लिए हिंदी मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में भी बहुत ही बढ़िया तरीके से, जितना हो सकता है बहुत आसान तरीके से सारे के सारे दस के दस सैंपल रेडी किए हैं। इसमें हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन और जो लगता है कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, जिससे आपकी प्रैक्टिस, आपकी तैयारी एग्जाम की बहुत अच्छी हो सकती है, उन क्वेश्चंस को हमने ऐड किया है। आप जाइए, इनको बाय कीजिए और अपनी तैयारी को और भी अच्छा बनाइएगा। ठीक है, अब आप कहोगे कि सर जी बाय कैसे करना है, तो बाय करने के लिए देखिए ये एक व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले देखो अगर बाय करना हो तो कॉन्टैक्ट कर लेना, बट इस पर कॉल बिल्कुल मत करना। बताऊं क्यों? क्योंकि कॉल बहुत सारी आती रहते हैं, इसलिए हमने इस पर व्हाट्सअप कॉल का ऑप्शन ही बंद कर दिया है अभी। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कॉल करते रहते हैं, इसीलिए। तो बाय करने के लिए इस पर जाओ, ठीक है, नंबर पे मैसेज करो, आप मैसेज के साथ में ना कोड दे देना एक, ठीक है, कैसा कोड, वैसे प्राइस तो दस sample paper का वन नाइन्टी नाइन है, लेकिन मैसेज के साथ में आप कोड दे दोगे ना जी एस के टेन, तो आपको जो जिस भी सब्जेक्ट का sample paper लेना होगा उस पर फिफ्टी परसेंट आपको कूपन कोड मतलब डिस्काउंट मिल जाएगा डायरेक्टली। ठीक है, तो वो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में टेन सैंपल पेपर्स मिल जाएंगे बच्चों। एक कॉम्बो ऑफर भी है आपके लिए, अगर आप दो सब्जेक्ट जैसे हिंदी, ये आपका इंग्लिश और पॉलिटिकल साइंस है, यही दो अभी अवेलेबल हैं अभी के लिए, अगर आप इनको दोनों को एक ही साथ खरीद लेते हो तो आपको वन नाइन्टी में मिल जाएगा बेसिकली, है ना। तो काफ़ी अच्छा है, आप कॉम्बो ले लीजिए या फिर सिंगल ले लीजिए, whatever you want. Okay, चलिए वापस से आते हैं।
तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे अपने क्वेश्चन की, जो कि क्वेश्चन नंबर 11 था, अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के महत्व को उजागर कीजिए। तो सांख्यिकी का क्या महत्व है, स्टैटिस्टिक्स की क्या इंपॉर्टेंस है economics में। तो देखो, अनेक आर्थिक समस्याओं को सांख्यिकी की सहायता से समझा जा सकता है और यह आर्थिक जो नीतियां होती हैं इसके निर्माण में सहायक होता है। तो दो इंपॉर्टेंस तो यही होगी, कौन सी? अनेक प्रकार की आर्थिक समस्याओं को सांख्यिकी की सहायता से समझा जाना, ठीक है। दूसरी जो सांख्यिकी होती है इसके माध्यम से आर्थिक जो नीतियां होती हैं इसको निर्मित किया जा सकता है। ओके, अब इसको थोड़ा सा और बड़ा करके समझते हैं तो कई सारी हैं इसकी। सबसे पहला यह है कि उपभोग के अंतर्गत सांख्यिकी, अर्थात भिन्न भिन्न आय वाले व्यक्ति अपनी आय का प्रयोग किस प्रकार करते हैं यह हम उपभोग संबंधी आंकड़ों के द्वारा जान सकते हैं। अर्थात कोई दस हजार कमाता है, कोई पचास हजार पचास हजार कमाता है, ठीक है। तो उस पैसे का वो किस प्रकार से किन किन चीज़ों पे उपयोग करता है उसे हम सांख्यिकी के माध्यम से समझ सकते हैं। उपभोग संबंधी आंकड़े व्यक्तियों को अपना बजट बनाने एवं जीवन स्तर को सुधारने में उपयोग एवं सहायक सिद्ध होते हैं। जब आपको पता है कि आपकी आय इतनी है, आपका पैसा इतने तक खर्च होता है, तो आप अपना एक अच्छा खासा बजट बना पाओगे, ठीक है, और अपने जीवन को अच्छा चला पाओगे, है ना। ये चीज़ होती है। जैसे आपने, अगर आपके पास में फिजिकल है तो आपने योजना के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, प्लानिंग के बारे में, तो कुछ कुछ यहाँ पे वही आती आती है। उसके बाद है कि उत्पादन के अंतर्गत सांख्यिकी, अर्थात सांख्यिकी की सहायता से उत्पादन प्रक्रियाओं का तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है। जैसे उत्पादन संबंधी आंकड़े मांग और पूर्ति में सामंजस्य स्थापित करने में उपयोगी है, सहायक है, क्योंकि इसके आधार पर वस्तु के उत्पादन की मात्रा को निर्धारित किया जा सकता है। अर्थात उत्पादन के अंतर्गत सांख्यिकी का क्या मतलब है कि किसी भी जो वस्तु है उसके प्रोडक्शन के लिए उसके हम जब आंकड़े देखते हैं कि उसकी क्या मांग है, ठीक है, और कितनी पूर्ति है, तो उस हिसाब से फिर हम डिसाइड करते हैं कि हमें कितना और प्रोडक्शन करना है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है यहाँ पे। फिर यहाँ पे तीसरा है वितरण के अंतर्गत सांख्यिकी, अर्थात उत्पादन के विभिन्न कारकों, जैसे कि उत्पादन के लिए हमें भूमि चाहिए, हमें श्रम चाहिए यानी कि मेहनती लोग चाहिए, ठीक है, पूंजी हमें चाहिए और एक उद्योग लगाना है, ठीक है ना, तो उद्योग चाहिए। तो उत्पादन के विभिन्न कारकों में, कारकों के मध्य राष्ट्रीय आय के वितरण की समस्या का समाधान करने में सांख्यिकी विविध का प्रयोग किया जा सकता है। यानी कि एक उद्योग को उद्योग में उत्पादन के लिए विभिन्न प्रकार की जो समस्याएं होती हैं उनको सुलझाने के लिए भी हम सांख्यिकी का उपयोग करते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से सांख्यिकी की इंपॉर्टेंस यहाँ पे आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, आपको मैं और बता दूं, एक sample paper जो हमारा पहला वाला था उसमें अर्थशास्त्र में सांख्यिकी के महत्व के बारे में और भी मैंने आपको पाँच से छः पॉइंट बताए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का भी लिंक आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, पेपर नंबर वन और part 1 ही है, या फिर यूट्यूब पे सर्च करोगे ना तो सबसे टॉप पे मिल जाएगा, आप उसको देख लेना। ओके, अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देखें कि highlight the importance of statistics in economics. तो many economic problems can be understood with the help of statistics and it is helpful in formulating economic policies. अभी किस किस प्रकार से होती है, तो statistics under consumption and statistics under under production and statistics under distribution. तो प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंजम्पशन, इसके बारे में आपको स्टैटिस्टिक्स को समझाना था। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, माध्यिका को ज्ञात करने की जो ग्राफीय विधियां हैं, दो ग्राफीय विधियां हैं, आपको इसका वर्णन करना है। तो आइए माध्यिका ज्ञात करने की ग्राफीय विधियों को देखते हैं। माध्यिका ज्ञात करने की ग्राफीय विधियों में सबसे पहले है विधि नंबर वन, ये कम से अधिक की विधि है, अर्थात कम से अधिक की विधि। सबसे पहले श्रेणी को से कम या फिर से अधिक वितरण में बदला जाता है। उसके बाद आंकड़ों को ग्राफ में प्रदर्शित करते हैं। श्रृंखला की छवां पद निर्धारित करके गा अक्ष पर लंब डाला जाता है। उसके बाद माध्यिका हम ज्ञात कर सकते हैं। अब ये जो आपको मैंने ये बात बताई विधि वन की, कहाँ से, से कम या फिर से अधिक, तो इसको करना कैसे होता है, तो यहाँ पे देखो, एक ये रहा आपका से कम वाला और ये रहा से अधिक वाला। तो से कम के लिए जो आपको मैंने यहाँ पे बताया कि आंकड़े जो है उन्हें ग्राफ में प्रदर्शित करते हैं। पहले वितरण देख लेते हैं, से कम में करना है, से अधिक में करना है, ठीक है। उसके बाद फिर आंकड़ों को हम इस प्रकार से दर्शाते हैं। ओके, लंब किस पर डाला जाता है, गा पर डाला जाता है। उसके बाद दूसरी विधि है कि से कम और से अधिक, यानी कि एक ही ग्राफ में दोनों ही चलेगा। एक ही ग्राफ पे से कम भी होता है और से अधिक भी होता है, ये दोनों ही होते हैं। दोनों ओजाइव खींचकर दोनों वक्र जहां पर एक दूसरे को काटते हैं उस बिंदु से गा अक्ष पर लंब डालते हैं। जैसे यहाँ पे ये काटा जा रहा है ना, तो यहाँ पे ये लंब डाल दिया गया है, ठीक है। गा अक्ष पर जहां लंब गिरता है उसको, उसे मूल्य को माध्यिका कहते हैं। यहाँ पे जो लंब गिरा है ना ये वाला, इसको माध्यिका बोलेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से माध्यिका ज्ञात करने की ये विधियां होती हैं। ओके, से कम से अधिक पहली वाली हो गई और से कम और से अधिक ये वाली हो गई। ओके।
चलिए अब है दूसरा क्वेश्चन, सूचकांक किसे कहते हैं और सूचकांक के प्रकार लिखिए। देखो मैं फिर से बताता हूँ, आपका पेपर नंबर जो पहला है उसमें मैंने आपको बताया कि सूचकांक क्या है, सूचकांक की इंपॉर्टेंस क्या है, सूचकांक को निर्धारित कैसे किया जाता है, सारी की सारी बातें मैंने आपको बता रखी हैं, तो आप पेपर 1 को जरूर देख लेना, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे सूचकांक कहते किसे और इसके क्या-क्या प्रकार होते हैं। ओके, सूचकांक को इंग्लिश में इंडेक्स बोलते हैं। अब देखो सूचकांक बेसिकली होता क्या है, सूचकांक जो है वो एक ऐसा सांख्यिकी माप है जो कि, अ, समय, स्थान और अन्य विशेषताओं के आधार पे किसी चर या चर मूल्यों के समूह में होने वाले परिवर्तन को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो सूचकांक क्या है बेसिकली, इंडेक्स क्या होता है, ये एक सांख्यिकी माप जैसा होता है जो कि समय, स्थान या फिर किसी अन्य विशेषता के आधार पे जो भी परिवर्तन होता है चरों में उसको दर्शाता है, है ना। अब ये दो प्रकार का होता है, कौन कौन सा, एक होता है कीमत सूचकांक और एक होता है मात्रात्मक सूचकांक। क्या क्या होता है? कीमत, यह एक निश्चित समय अवधि में कीमतों में होने वाले परिवर्तन को मापता है, ठीक है। एक ईयर मान लेते हैं कि 2023 से 2024 की जनवरी, ठीक है ना, 2023 और 2024 के जनवरी, ठीक है, एक साल हो गया पूरा, ये एक निश्चित अवधि हो गई। इस निश्चित अवधि में किसी भी वस्तु की जो, अ, कीमत थी उसमें जो परिवर्तन हुआ है उसको हम कीमत सूचकांक बोलते हैं। वर्तमान सूचकांक के उदाहरण जैसे कि थोक मूल्य कीमत सूचकांक, उपभोक्ता कीमत सूचकांक या फिर जीवन निर्वाह लागत सूचकांक। ओके, फिर मात्रात्मक आते हैं। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, यह उत्पादित या उपभोग वस्तुओं की मात्रा में परिवर्तन की माप है। अर्थात किसी एक निश्चित समय अवधि में कंज्यूमर के द्वारा जो भी कंज्यूमर हो गया और जो प्रोडक्शन करता हो गए, इनके द्वारा क्या उत्पादित किया जा रहा है और क्या उपभोग किया जा रहा है, उसकी जो मात्रा का माप है उसे मात्रात्मक सूचकांक बोलते हैं, ठीक है। अब सूचकांक के माध्यम से बहुत सारी जो, अ, हमारी आर्थिक नीतियाँ वगैरह होती हैं, इन सभी को भी तैयार किया जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, आई होप आप समझ गए होंगे। तो क्वेश्चन आपका 12 हो गया यहाँ पे। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं, तो एक सेकंड, एक सेकंड, अच्छा सूचकांक के प्रकार तो और भी हैं, वही तो मैं कहूँ यहाँ पे दो तो नहीं थे, मैंने चार पढ़े थे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मूल्य सूचकांक क्या होता है, तो इसके अंतर्गत उत्पादित या फिर जो आयातित या फिर निर्मित वस्तुओं के मौद्रिक मूल्य में परिवर्तन की तुलनात्मक माप की जाती है। तो मूल्य सूचकांक क्या हो गया कि किसी भी वस्तु के उत्पादन में, उसके आने में या फिर जाने में, आने जाने मतलब इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो होता है ना, इसमें जो परिवर्तन होता है मुद्रा में, उसको तुलनात्मक माप को बोलते हैं। फिर थोक कीमत सूचकांक है डब्ल्यू पी आई, इसके अंतर्गत उत्पादन की गई वस्तुओं के थोक मूल्यों में होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। अर्थात मान लेते वस्तु जो उत्पादित की गई है अब उसको बेचा जा रहा है, तो बेचते टाइम किसमें बेचते हैं, थोक में बेचते हैं बड़े बड़े विक्रेता जो हैं, तो थोक में जो मूल्य में परिवर्तन हुआ है उसी को थोक कीमत सूचकांक बोला जाता है, ठीक है। और ये भी बेसिकली ईयर के हिसाब से ही होता है, किसी एक निश्चित समय अवधि में। ओके बच्चों, चलिए अब आते हैं इंग्लिश में। Describe graphical methods of the finding median. तो इसमें है एक तो two less than greater method, method number one, फिर less than and more than, तो ये आपका यहाँ से आ जाता है। ये टू बेसिकली यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा ये टू। ओके, तो पहले के लिए आपका ये है और दूसरे के लिए आपका ये वाला है। इसी प्रकार से इंग्लिश में था कि इंडेक्स क्या होता है और टाइप्स ऑफ इंडेक्स क्या होता है। तो इंडेक्स के बारे में आप यहाँ से पढ़िए एंड फिर प्राइस इंडेक्स के बारे में आप बताएंगे, क्वांटिटिव इंडेक्स के बारे में बताएंगे, ठीक है। एक और प्राइस मतलब ये दूसरा वाला है, फिर होलसेल प्राइस इंडेक्स के बारे में आप बता देंगे। ओके, अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन ध्यान से देखो, सारणीयन प्रस्तुतिकरण किसे कहते हैं और एक अच्छी तालिका के निर्माण के लिए आवश्यक दिशा निर्देश बताइए। मैंने आपको बताया था एक पेपर में कि ग्राफ कैसे बनाया जाता है, इसके दिशा निर्देश, इसके लाभ क्या क्या होते हैं, इसकी हानियाँ क्या क्या होती हैं, सारी चीज़ें आपको मैंने बताई थी। ओके, अच्छा एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ बच्चों कि क्या आपको एक ऐसी वीडियो चाहिए जिसमें आपके जो मैंने तीन सैंपल क्वेश्चन पेपर आपको करवाए हैं, ठीक है, इसकी मैं एक तकरीबन एक से लेके तकरीबन डेढ़ घंटे की एक ऐसी वीडियो बनाऊं जिसमें सारे के सारे आपके तीन sample paper हैं, इनके क्वेश्चंस का हम रिवीजन कर लें एक बार, ठीक है, ताकि आपका भी रिवीजन हो जाएगा और जिसने नहीं पढ़ा होगा तो उसे समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो सारे के सारे बच्चे जितना ज़्यादा हो सके कमेंट करो, ठीक है, सारे के सारे बच्चे जितना ज़्यादा हो सके कमेंट करो अगर आपको तीन sample question paper in one video चाहिए, ठीक है, जिसमें हम रिवीजन कर लें और एक बार देख भी लें कि कितनी तैयारी और हो रखी है। अगर आपको चाहिए वीडियो तो कमेंट करो। ओके, चलिए तो वापस से चलते क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन क्या था हमारा, सारणीय प्रस्तुतिकरण कहते किसे थे, ठीक है, और एक अच्छी तालिका के निर्माण के लिए इसके आवश्यक दिशा निर्देश बताओ। तो सारणीय प्रस्तुतिकरण, और ध्यान रखिए तेरहवां क्वेश्चन, चौदहवां क्वेश्चन और पंद्रहवां क्वेश्चन, ये आपके चार नंबर के क्वेश्चन हैं। ओके, सारणीय प्रस्तुतिकरण ध्यान से देखो, सारणीय प्रस्तुतिकरण में आंकड़ों को स्तंभों और पंक्तियों दोनों के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। इस विधि का लाभ ये होता है कि यह आंकड़ों को पुनः सांख्यिकी व्यवहार और निर्णय प्रक्रिया के लिए व्यवस्थित करता है।
सारणी निर्माण के लिए आवश्यक ये है कि एक अच्छी सारणी के भागों को जाना जाए जिसके व्यवस्थित क्रमबद्ध तरीके से सारणी का निर्माण हो सके। यानी कि अगर हमें कोई सारणी बनानी है तो हमें उसकी प्रत्येक भाग को अच्छे से समझना चाहिए, ठीक है। सारणी निर्माण की सबसे सरल प्रक्रिया आंकड़ों को स्तंभों और पंक्तियों में कुछ व्याख्यात्मक नोट के साथ में प्रस्तुत करना होता है। जैसे ग्राफी हम बनाते हैं ना, ग्राफ जैसे, वैसे ही सारणीय प्रस्तुतिकरण हमें करना पड़ता है। अब एक अच्छी तालिका, यानी कि एक अच्छा ये जो तालिका होता है टेबल जैसा, इसको बनाने के लिए आवश्यक दिशा निर्देश क्या हैं। तो सबसे पहला ये है कि एक आदर्श आकार, यानी कि आप जो है एक अच्छी सी टेबल बनाओ, ठीक है। एक सेकेंड, देखो ड्राइंग पे मत जाना। तो इस प्रकार से क्या करो, आप एक अच्छी सी टेबल बना लो, ठीक है। मैं भी बनाता हूँ, देखो ऐसे करके, आ, मानते मैं इस प्रकार की बना लेता हूँ, ओके। और ये हो गई ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ठीक है। उसके बाद स्तंभ और पंक्तियों का उपयुक्त आकार, यानी कि आपका जो स्तंभ है और इसकी जो पंक्तियां हैं इन सभी का उपयुक्त आकार होना चाहिए। ओवरलैपिंग के बिना, यानी कि जो वर्डिंग है वो लाइनों पे ना हो, ऐसा ध्यान रखें। बड़ी संख्याओं का सन्निकटन कीजिए, स्वयं व्याख्यात्मक तुलनीय होना चाहिए और एक तालिका के सभी भाग होने चाहिए। एक तालिका के लिए जो सभी भाग होते हैं, जैसे सीरियल नंबर हो गया और भी जो होते हैं, सब कुछ एक उसमें होना चाहिए, ठीक है। तब जाके एक तालिका अच्छी बनती है बच्चों। तो सारणीय प्रस्तुतिकरण क्या है अब आप समझ गए, और तालिका के निर्माण के लिए जो बातें बताई थी। अब इंग्लिश में देखते हैं, what is tabular presentation and write essential guidelines for making a good table. तो टेबुलर प्रेजेंटेशन क्या होती है इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, and essential guidelines for making a good table, इसके बारे में ये पॉइंट है जिसे आप यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। ओके बच्चों, अब देखिए है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14, ध्यान से देखो। 14 क्या कहता है, सूचकांक की रचना में क्या क्या कठिनाइयाँ या समस्या आती हैं, किन्हीं तीन का वर्णन कीजिए। अब आपको है तो चार का, फिर तीन क्यों पूछी जा रही हैं, तो मैं आपको चार ही बता देता हूँ, ठीक है। तो बात करते हैं सूचकांक निर्माण में कई प्रकार की समस्याएं आती हैं, यानी कि जब भी हम कोई एक इंडेक्स को डिफाइन कर रहे होते हैं, उसको मेक कर रहे होते हैं, मेकिंग पे होते हैं, बनाते हैं, तो कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। सबसे पहले तो ये आती है कि इस इंडेक्स का पर्पस क्या है, सूचकांक का उद्देश्य क्या है। क्यों क्यों भाई? क्योंकि विभिन्न सूचकांक अलग अलग उद्देश्यों की पूर्ति करता है। अतः सूचकांक निर्माण से पूर्व हमें यह सुनिश्चित करना आवश्यक हो जाता है कि हमें जो भी इंडेक्स बनाना है वो किस उद्देश्य के सूचकांक से बनाया जा रहा है। जैसे हम मानते हैं हमें सीपीआई बनाना है, कंज्यूमर प्रोडक्ट जो क्या बोलते हैं प्राइस इंडेक्स है, ये बनाना है हमें, तो हमें ये भी देखना है कि वो हम बना क्यों रहे हैं, ठीक है। तो उद्देश्य पहले देखा जाता है। चलो उद्देश्य देख लिया कि मानते हैं कि हमें जो उसका बजट का अंदाज़ा लगाना है। फिर हम बात करते हैं कि आधार वर्ष का चुनाव, यानी कि हम ये भी तो देखेंगे कि जिस ईयर का हमें बनाना है उस ईयर के हिसाब से जितना भी उसने वस्तुओं को कंज्यूम किया है, उसकी वस्तुओं की, उसकी सर्विस, उसकी सेवाएं जो थी जो उसने कंज्यूम की हैं, उसकी कीमतें क्या रही थी, ठीक है, और वर्तमान से उसकी तुलना करेंगे। यह वर्ष सामान्य वर्ष होना चाहिए जिसमें सामान्य कीमत स्तर कीमत स्तर ना तो बहुत अधिक रही हो ना तो बहुत ही कम रही हो। इसका अतः इसका निर्धारण बहुत सावधानी से किया जाता है। फिर है वस्तुओं एवं सेवाओं का चुनाव। इंडेक्स सूचकांक के निर्माण में किन किन वस्तुओं, किन किन सेवाओं को शामिल किया है, इसका निर्धारण भी एक महत्वपूर्ण पहलू है। जब हम इंडेक्स बनाते हैं तो हम ये देखते हैं कि हमें कौन सी वस्तु, कौन सी सेवा को इंडेक्स में लेना है। इसलिए यह आवश्यक है कि सूचकांक के उद्देश्य को ध्यान में रख के, हमारा जो उद्देश्य है जैसे बजट है तो बजट के लिए हम उसकी आय और उसके खर्च पे ध्यान देंगे केवल, ठीक है, बाकी रिलेशन वगैरह इस पर ध्यान नहीं देंगे। वहीं अगर बात होती किसी और की तो हम उस पर भी ध्यान देते, तो इसीलिए केवल जो हमारा उद्देश्य हो गया ना उसी के आधार पर हम ध्यान देंगे। उसके बाद वस्तु एवं सेवाओं का हम फिर चुनाव करेंगे। फिर आता है विधि का चुनाव। सब कुछ रेडी हो गया कि चलिए अब हमें हमारा उद्देश्य सामने आ चुका है, हमने ईयर भी देख लिया है और हमने वस्तुओं सेवाओं का चयन कर लिया। अब बारी ये आती कि हम किस विधि को चुनेंगे। तो सूचकांक निर्माण करने की दो विधियां होती हैं मेनली जो है बताई गई हैं आपकी किताब में, तो उनमें से हम किसी एक विधि को चुनें। अब कैसे चुनना है ये भी एक सबसे बड़ी समस्या निकल के आ जाती है, ठीक है। तो ये बातें थी। I hope बच्चों आप समझ गए होंगे बढ़िया तरीके से। अब इसमें दूसरा क्वेश्चन देखो क्या है, आंकड़ों के वर्गीकरण के विभिन्न तरीकों और विधियों की व्याख्या कीजिए। अर्थात आंकड़ों के जो वर्गीकरण है इसकी दो विधियां हैं, दो तरीके हैं, वो आपको यहाँ पे बताने हैं। ओके, एक सेकेंड, नहीं अच्छा प्रकार हैं ये, हाँ ठीक है, दो नहीं है बल्कि चार हैं इसके प्रकार। वही तो कहूँ क्वेश्चन तो चार का, दो कैसे हो सकते हैं। देखो, अपरिष्कृत आंकड़ों को विभिन्न तरीकों से वर्गीकृत किया जाता है जो अध्ययन के उद्देश्य पर निर्भर करता है। यानी कि जो आंकड़े अभी व्यवस्थित रूप से अभी नहीं लिखे गए हैं, ठीक है, उनको अभी व्यवस्थित नहीं किया गया है, ऐसे आंकड़ों को विभिन्न तरीकों से वर्गीकृत किया जा सकता है, ठीक है। अब वो तरीके क्या क्या हैं ध्यान से देखो। वर्गीकरण के निम्न प्रकार हो सकते हैं। एक तो है कालानुक्रमिक, स्थानिक, गुणात्मक और मात्रात्मक। तो एक एक करके सारी चीजें समझते हैं। सबसे पहले कालानुक्रमिक। इस प्रकार के वर्गीकरण में आंकड़ों को समय के संदर्भ, जैसे एक वर्ष, तिमाही यानी कि तीन महीने, छमाही यानी कि छः महीने, मासिक यानी कि एक महीने, साप्ताहिक यानी कि एक वीक आदि के रूप में आरोही या फिर अवरोही क्रम में वर्गीकृत किया जा सकता है, ठीक है। तो वर्गीकरण का सबसे पहला पार्ट क्या हो गया, कालानुक्रमिक, यानी कि समय के हिसाब से एक पूरे एक साल का, छः महीने का, तीन महीने का, एक महीने का या फिर सात दिन का, इसको घटते हुए या फिर बढ़ते हुए किसी भी क्रम में लिख सकते हैं, ठीक है। दूसरा है वर्गीकरण स्थानिक वर्गीकरण। अब ये बेसिकली किसी एक समय पीरियड में भौगोलिक स्थितियों पर आधारित होते हैं, जैसे कि किसी एक देश का, ठीक है, उस देश के राज्यों का, ठीक है, उस राज्य के छोटे-छोटे शहरों का, हर शहर के जिलों का और जिलों के कस्बों का, इस प्रकार से जो अनुसरण है वो कहलाता है स्थानिक वर्गीकरण, ठीक है। फिर तीसरा है बच्चों गुणात्मक। ये ऐसी विशेषताएं हैं जैसे कि राष्ट्रीयता, साक्षरता, धर्म, लिंग, विवाह, इन सभी को हम गुण कहते हैं। और क्या गुणों को कभी मापा जा सकता है? क्या जो हमारी प्रेम भावना है देश के लिए, क्या जो हमारी एजुकेशन है, क्या जो हमारा धर्म है, क्या जो हमारा वैवाहिक जीवन है, इसे मापा जा सकता है? नहीं मापा, मापा जा सकता। क्यों भाई? क्योंकि ये गुण हैं। तो इसीलिए इन गुणों का गुणात्मक विशेषता की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर इसे वर्गीकृत करते हैं, ठीक है। विशेषताओं पर आधारित आंकड़ों को ऐसे वर्गीकरण को गुणात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। फिर तीसरा है बच्चों मात्रात्मक वर्गीकरण। ऊंचाई, भार, आयु और छात्रों के अंक आदि विशेषताओं की प्रकृति होती है मात्रात्मक। जब ऐसी विशेषताओं के संग्रहित आंकड़ों को वर्ग में समूहित किया जाता है तो यह वर्गीकरण मात्रात्मक वर्गीकरण कहलाता है। ऊंचाई, भार, आयु, छात्रों के अंक, जब इन सभी को एक ही इंडेक्स में लिया जाए, ठीक है, तो आप बोलते हैं कि हाँ ये एक मात्रात्मक वर्गीकरण है। ओके, तो आंकड़ों के वर्गीकरण के विभिन्न प्रकार होते हैं जो कि आपको समझ में आ गए। कौन-कौन से हैं? पहला है समय, दूसरा स्थान, तीसरा गुण और चौथा है मात्रा के आधार पे। ओके बच्चों, तो आपका क्वेश्चन नंबर 14 जो था ये पूरा कंप्लीट आपको समझ में आ गया। आगे बढ़े। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले जो बच्चे इंग्लिश में, इंग्लिश मीडियम के वो देखें, what difficulties और problems arise in composing the index, describe any three. Any three नहीं, फोर होना चाहिए, ठीक है ना। तो कौन-कौन सी होती हैं प्रॉब्लम्स आर, uh, क्या बोलते हैं, following are problems arise in index construction. तो purpose of index, selection of base year, selection of goods and service, and जब ये सारी चीज़ें सिलेक्ट हो जाती है फिर हम ये देखते हैं कि हम इसको किस मेथड के द्वारा, अ, बेसिकली करेंगे, ठीक है। तो सिलेक्ट ऑफ द मेथड। फिर है explain the various methods of data classification. तो डेटा क्लासिफिकेशन के बहुत सारे मेथड्स हैं, लाइक क्रॉनिकल क्लासिफिकेशन है, स्पेशियल क्लासिफिकेशन है, क्वालिटेटिव क्लासिफिकेशन है एंड क्वांटिटेटिव क्लासिफिकेशन है। ओके, तो आप इनको पढ़ सकते हैं। चार नंबर का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, फिर छः नंबर के क्वेश्चन आएंगे। ओके।
फिफ्टीन क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक और कोटि सहसंबंध गुणांक में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये प्रश्न आपका है तो वैसे छः नंबर का, ठीक है, मार्क्स वेटेज की छः नंबर की होनी चाहिए, बट ये चार नंबर में, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना क्या पूछा गया है, कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक, ठीक है, अरे काट क्यों दिया, कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक और कोटि सहसंबंध गुणांक, इनमें आपको डिफरेंस बताना है, ठीक है। तो आइए समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कार्ल पियर्सन सहसंबंध गुणांक की। इसका प्रयोग जो है वो मात्रात्मक मूल्य को ज्ञात करने की स्थिति में किया जाता है। किसका? कार्ल पियर्सन का मात्रात्मक मूल्य के लिए। सह श्रृंखला के उन्नत मूल्य से प्रभावित होता है, ठीक है। यह केवल रैखिक संबंध को मापता है, कार्ल पियर्सन रैखिक संबंध को ही मापता है। यह संबंध का मूल्य ज्ञात करने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। ओके, तो ये तो हो गया कार्ल पियर्सन। फिर कोटि से संबंध, इसका प्रयोग गुणात्मक मूल्य को ज्ञात करने की स्थिति में होता है। यह श्रृंखला के उन्नत मूल्यों से प्रभावित नहीं होता है। यह रैखिक भी हो सकता, हो सकता है और अरैखिक भी। यह संबंध की कोटि ज्ञात करने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। आ, सर जी एक काम कीजिए ना, थोड़ा दोबारा से एक बार और समझा दो। आ, चलो समझाते हैं। देखो दोनों को ना एक एक करके समझो। कार्ल पियर्सन, इसका उपयोग किसके लिए करते हैं? सिर्फ और सिर्फ मात्रात्मक मूल्य को ज्ञात करने के लिए, और कोटि को किस, कोटि से संबंध का गुणात्मक मूल्य के लिए, ठीक है। कार्ल पियर्सन श्रृंखला उन्नत मूल्य से प्रभावित होती है, लेकिन कोटि से संबंध प्रभावित नहीं होती है, ठीक है। कार्ल पियर्सन केवल और केवल रैखिक संबंध को मापता है, जबकि कोटि से संबंध रैखिक भी मापता है और अरैखिक दोनों को मापता है। कार्ल पियर्सन संबंध का मूल्य ज्ञात करने के लिए उपयोग होता है, जबकि कोटि जो है यह कोटि ज्ञात करने के लिए उपयोग होता है। ओके, तो इस प्रकार से दोनों में आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे। चलिए इंग्लिश मीडियम में describe differentiate between Karl Pearson correlation coefficient and rank वाले में, ठीक है। तो कार्ल पियर्सन के बारे में ये हो जाएगा और रैंक वाला आपका ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अब ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सिक्सटीन है, माध्य किसे कहते हैं, माध्य के प्रकार, माध्य के गुण और माध्य के अवगुण लिखिए। ओके, तो किसे कहते हैं, प्रकार, गुण, अवगुण सभी देखेंगे। देखिए माध्य बेसिकली होता क्या है, तो माध्य क्या होता है, अंकगणितीय माध्य बेसिकली वह संख्या है जो एक श्रृंखला के सभी मतों के मूल्य को जोड़कर उसे उनकी कुल मतों की संख्या से विभाजित करके प्राप्त किया जाता है। जैसे कि हमारी ये एक जो श्रृंखला होती है ना, ये इस प्रकार की, ठीक है, तो इसमें एक श्रृंखला के सभी मतों को जो भी इसमें डेटा दिया होता है, इन सभी के मूल्यों को जोड़कर और कुल मतों की जो संख्या है, जैसे मत जो है दस है, ठीक है ना, और जोड़ मान लेते हैं पूरा सौ है, तो इसको फिर डिवाइड करके हम माध्य को निकालते हैं। ओके, अब माध्य होता दो प्रकार का है।
कौन कौन सा? एक तो होता है सरल माध्य, एक होता है भरित माध्य। सरल माध्य कैसा होता है? जब किसी श्रेणी की सभी वस्तुओं का एक समान महत्व दिया जाता है तो इसे सरल माध्य बोलते हैं। यानी कि जो डेटा है वो इक्वल इक्वल होता है, तब हम बोलते हैं अरे ये तो बहुत ही सरल है। और एक भरित होता है जब एक श्रृंखला की विभिन्न वस्तुओं को उनके सापेक्ष महत्व के अनुसार अलग अलग भार दिया जाए, यानी कि अलग अलग डेटा दिया जाए, तब इसको भरित माध्य कहा जाता है। ठीक है, तो ये माध्य के आपके दो प्रकार हो गए। अब है माध्य का गुण। तो माध्य के क्या क्या गुण होते हैं भाई, इसे भी देख लो। माध्य का सबसे पहला गुण तो ये है भाई कि माध्य की गणना करना बहुत ही आसान होता है। ठीक है, माध्य का जो मान है ये एक निश्चित मान होता है और यह सभी मूल्यों पर आधारित होता है, साथ ही इसकी तुलना करना बहुत ही सरल होता है। ठीक है, तो ये माध्य के गुण हो गए। वहीं जैसे एक सिक्के के दो पहलू हैं, तो हाँ हमने ये माना कि माध्य की जो गणना करना है ये भी सरल है, मान निश्चित है, सभी मूल्यों पर आधारित है और तुलना करना सरल है, लेकिन वहीं इसके कुछ निगेटिव एस्पेक्ट भी हैं। तो अब गुण आ जाते हैं कि यह सीमांत और चरम मूल्यों से अधिक प्रभावित होता है, मध्यमान श्रृंखला में मौजूद नहीं हो सकता है, इससे भ्रामक निष्कर्ष निकल सकते हैं, इसे ग्राफ की सहायता से दर्शाया नहीं जा सकता है। तो कई हैं इसके वो। ओके, तो यहाँ पे आपका ये वाला हो गया क्वेश्चन नंबर 16 बहुत अच्छे तरीके से। अब इसके दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है जनगणना यानी कि संगणना एवं प्रतिदर्श यानी कि निदर्शन विधि में अंतर स्पष्ट करो। ध्यान से देखो, आपसे पूछा जाएगा जनगणना और जो प्रतिदर्श विधि है इसमें अंतर स्पष्ट कीजिए, या फिर संगणना और निदर्शन विधि इसमें अंतर स्पष्ट कीजिए। ठीक है, तो नाम दोनों में से कोई भी आ जाए आंसर एक ही होगा आपका। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों अपने पहले वाले की, जो कि दिया गया था जनगणना विधि यानी कि जो कि हमारी है संगणन विधि, इसके बारे में। ओके, देखो इसमें होता यह है, इसके अंतर्गत सभी इकाइयों को सम्मिलित किया जाता है। ठीक है, जनगणना विधि में क्या होता है, सभी इकाइयों को सम्मिलित करते हैं, क्योंकि जन जनगणना विधि के अंतर्गत सभी इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, इसीलिए उच्च स्तर की परिशुद्धता भी इसमें पाई जाती है, बहुत शुद्ध होता है। इस विधि में सभी इकाइयों का अध्ययन किया जाता है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा खर्चीली होती है। सिंपल सी बात है, बहुत सारे सब्जेक्ट को एक ही साथ पढ़ रहे हो तो उसमें खर्चा भी होगा, टाइम भी लगेगा आपका, ठीक है, बहुत सारा श्रम भी लगेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि जब हम सारी चीज़ों का अध्ययन इसमें करते हैं सभी इकाइयों का, तो ये बहुत ही खर्चीला भी होता है, पैसा बहुत लगता है, समय बहुत लगता है, और इसमें समय और श्रम सभी बहुत लगते हैं। कुछ परिस्थितियों में संगणना विधि का प्रयोग बहुत ही कठिन हो जाता है या फिर हम कर ही नहीं सकते, जैसे कि डॉक्टर के द्वारा रोगी की खून की जांच, तो इसमें कैसे करेंगे भाई, तो यही नहीं हो सकता, ये इसकी डिफिकल्टी है। जहां समग्र इकाइयां विजातीय होती हैं वहां जनगणना विधि उपयुक्त होती है, यानी कि जहां पे सारी इकाइयां विजातीय हो जाए वहां जनगणना विधि सबसे अच्छी होती है। जहां अनुसंधान का क्षेत्र तुलनात्मक रूप से छोटा हो वहां जनगणना विधि उपयुक्त है, यानी कि जहाँ पे शोधकर्ता जो है वो ये देखे कि ये एरिया छोटा है तो वहाँ पे इस जनगणना की विधि को उपयोग में ला सकता है, लेकिन बड़े के लिए प्रतिदर्श चाहिए होगा। ओके, तो यहीं से शुरुआत हो जाती है प्रतिदर्श विधि की। प्रतिदर्श यानी कि निदर्शन विधि। प्रतिदर्श समष्टि के चयनित किए गए एक छोटा समूह होता है जो समष्टि के गुणों का प्रतिनिधित्व करता है। इसके द्वारा समूह से संबंधित सूचनाएं प्राप्त की जा सकती हैं। ठीक है, चूंकि जो प्रतिदर्श विधि होती है इसके अंतर्गत केवल और केवल प्रतिनिधित्व इकाइयों का ही अध्ययन करते हैं, यानी कि जो इकाइयों का प्रतिनिधित्व इसमें दिया गया है हम उसी को अध्ययन करते हैं, इसीलिए इसमें कम परिशुद्धता होती है। ठीक है, यद्यपि छोटी मोटी गलतियां तो होती हैं, इसलिए त्रुटियों की पहचान जो है वो आसानी से कर सकते हैं और फिर उन्हें दूर भी कर सकते हैं। इस विधि में केवल जो प्रतिनिधित्व इकाइयां होती हैं उसी का अध्ययन करते हैं, यानी कि कुछ ही सीमित इसमें इकाइयां होती हैं, इसीलिए ये विधि कम खर्चीली होती है, कम समय और कम श्रम भी लगता है। ठीक है, जिन परिस्थितियों में संगणना विधि यानी कि जनगणना विधि का उपयोग नहीं हो पाता है वहाँ पे इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, जहाँ पर समग्र इकाइयाँ सजातीयता होती हैं वहाँ पर यह जो क्या बोलते हैं विधि उपयुक्त है। जहाँ अनुसंधान का क्षेत्र बहुत ही बड़ा हो वहाँ पर यह विधि ज़्यादा अच्छी होती है। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट था आपका इसके बारे में जो कि आपको समझ में आ गया होगा। तो जनगणना विधि के बारे में ये बातें हो गई और प्रतिदर्श के बारे में ये बातें हो गई। अब जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से देखें, what is called mean and that is types, merits and demerits. तो मीडियन बेसिकली होता क्या है, तो इसके बारे में आप यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते हैं ये टाइप्स हैं इसके, और फॉलोइंग आदि प्रॉपर्टीज ऑफ मीन। ऊपर जो मीडियन लिखा है वो गलत है, मीन होगा वहाँ पे, ठीक है ना, माध्य बेसिकली। उसके बाद इसके डीमेरिट्स क्या है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये था कि आपको डिफरेंस करना था सेंस एंड सैम्पलिंग मेथड में। तो सेंस मेथड क्या होता है, इसके बारे सेंसस मेथड, इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। फिर सैम्पलिंग मेथड क्या था, इसके बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ओके, अब जो हमने क्वेश्चन लिया है ये लिया है आपके मैथमेटिक्स के लिए। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए क्या कहता है कि माध्यिका की गणना के सूत्र, अर्थात आपको माध्यिका ज्ञात करनी अब सीखनी है। ओके, तो विभिन्न सांख्यिकीय श्रृंखलाओं की माध्यिका की गणना के सूत्र। एक होती है सबसे पहले जो व्यक्तिगत श्रृंखला है, इसकी माध्यिका कैसे निकालते हैं। तो इसकी माध्यिका निकालने के लिए दिए गए आंकड़ों को आरोही या फिर अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना होता है। ठीक है, उसके बाद में फिर हमें ये फॉर्मूला लगाते हुए इस प्रकार से उसे सॉल्व करना होता है। फिर दूसरा जो इसका सूत्र है वो होता है खंडित या फिर विविक्त श्रृंखला के लिए। ठीक है, अब वो कैसे निकालना होता है तो ये आप इसका फॉर्मूला दे सकते हैं। फिर तीसरा होता है अखंडित व सतत श्रृंखला के लिए। अब इसको कैसे निकालना होता है तो उसका फॉर्मूला आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से। ठीक है ना।
और ये यहाँ पे हो जाता है कंप्लीट, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये वाला पार्ट हो गया। अब यहाँ पे देखो मैंने कुछ फॉर्मूले आपके लिए लिए हुए हैं, आप इन फॉर्मूलों को याद कर लेना क्योंकि पेपर में आपसे इससे संबंधित एक तीन मार्क्स का क्वेश्चन है मैथमेटिक्स वाला, वो आएगा। अब कुछ श्रेणियां हैं, जैसे कि व्यक्तिगत श्रेणी है माध्य के लिए, ये माध्य की गणना के सूत्र हैं, खंडित विभक्ति है और अखंडित बारंबारता विचरण है। प्रत्यक्ष विधि में कैसे उपयोग होता है इनका, लघु विधि में कैसे उपयोग होता है, पद विचलन विधि में कैसे उपयोग होता है। तो सारे फॉर्मूले आपको एक ही वीडियो में, एक ही जगह पे, एक ही स्क्रीन पे, एक ही बार में दिख जाएंगे। आप इसको समझ लेना अच्छे से, ठीक है। आप इसको पॉज कर लेना और समझो, याद कर लेना। बाकी अब जो बचता है बच्चों हमारा इस पेपर का अगला वाला पार्ट खंड बी, इसे मैं आपको समझूंगा पार्ट टू वीडियो में, ठीक है। और पार्ट टू की वीडियो भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगी, आप उसको भी देख लेना और तैयारी अच्छी कर लेना। आपकी हंड्रेड प्लस एम सी क्यू की वीडियो भी रेडी हो चुकी है, बस अपलोड, अपलोड करके उसको बस आपको प्रीमियर पे लगा देना और आप देख लेना उसको। बाकी आपके लिए दो टेस्ट पेपर और हैं, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, उसकी भी वीडियोज़ आनी बाकी हैं, वो भी बहुत जल्दी आ जाएंगी, तो उनको भी देख लीजिएगा। ओके, एक बार फिर से आप सभी के लिए उस अपडेट को मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। जो बच्चे अपने इंग्लिश के एग्जाम की और पॉलिटिकल साइंस के एग्जाम में बहुत एग्जाम की जो तैयारी है बहुत अच्छी करना चाहते हैं, तो उन सभी के लिए गुड न्यूज़ है। हमने आपके पॉलिटिकल साइंस इंग्लिश के final के एग्जाम के लिए ten plus most important sample question paper को तैयार किया है, जिसके अंदर हमने most important question, selected question, previous year के क्वेश्चंस को लिया है, जिसकी, जिसको अगर आप करते हो तो आपकी जो तैयारी है वो not like a topper, like a topper pro, बहुत बढ़िया आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। अब आपको इन सभी को बाय करने के लिए क्या, क्या करना है, सिंपल सा इस दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिएगा। मेक श्योर कि कॉल ना करें, ठीक है ना, क्योंकि कॉल बहुत आती है, इसलिए हमने इस पर कॉल का सिस्टम ऑफ कर रखा है। सिर्फ मैसेज करें और मैसेज तभी करें जब आपको बाय करना हो, ठीक है। मैसेज करेंगे तो आपको ये प्राइस बताएंगे दस sample paper का एक सब्जेक्ट का नाइन वन नाइन्टी नाइन, ठीक है। बट आप मैसेज के साथ में हाई लिखते लिख देना जी एस के टेन, तो आपको अब जो वो मैसेज करेंगे ना उसमें आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, यानी कि नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको वो दो दस sample paper मिल जाएंगे बच्चों। और अगर आप कॉम्बो लेते हो दो sample paper का, इंग्लिश का और पॉलिटिकल का, तो ये आपको वन नाइन्टी में पड़ जाएगा। काफ़ी अच्छी तैयारी हो जाएगी अगर आप इनको कर लेते हो तो, ठीक है। तो वीडियो को एंड करते हैं। बाकी रही बात आपके पार्ट टू की वीडियो की, तो वो भी बहुत जल्दी आ जाएगी, आप जाके उसको जरूर से देख लीजिएगा बच्चों, ठीक है। ऑल द बेस्ट एक बार फिर से आप सभी को आपके final के एग्जाम के लिए। मिलते हैं सेकंड वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।